हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। डेढ़ लाख जो है नई वैकेंसी की बात करेंगे इस वीडियो में, जहां आवेदन जो है वो 12 अक्टूबर से स्टार्ट हैं। कोई परीक्षा इंटरव्यू नहीं होगा। ऑल इंडिया कैंडिडेट जिन्होंने टेंथ पास कर ली है, ट्वेल्थ पास कर ली है, ग्रेजुएट पास हैं, बिल्कुल यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। ज़्यादा हायर क्वालिफिकेशन जैसे कि सीए है, एमबीए वाले कैंडिडेट हैं, एमबीबीएस वाले कैंडिडेट हैं, वो आवेदन नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर tenth pass, twelfth pass, graduation में बीए, बीएससी, बीकॉम वाले कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आप लोगों को प्रोवाइड की जाएगी। डेढ़ लाख जो है वो वैकेंसी है, 500 कंपनी जो है यहाँ पर कैंडिडेट को जॉब ऑफर करने वाली है। इसमें जो है अगर आप अप्लाई करते हैं तो पहली बात तो 500 कंपनी जो है यहाँ पर जॉब ऑफर करेंगी जब आपकी इंटर्नशिप जो है पूरी हो जाएगी। पायलट प्रोजेक्ट के नाम से ये प्राइम मिनिस्टर इंटर्नशिप स्कीम है। इसका टारगेट क्या है? Providing 1.25 lakh internship opportunity is being launched for the financial year 2024-25। तो फाइनेंशियल ईयर 2024-25 के लिए जो है ये लॉन्च किया गया है। आवेदन जो है वो कल से स्टार्ट हैं, आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। Duration of the internship, internship का जो टाइम है वो आपका 12 महीने का है। कितना कमा सकते हैं, और जब आप यहाँ पर आपकी पूरी हो जाती है इंटर्नशिप, उसके बाद जो है 500 कंपनीज जो है यहाँ पर आपको जॉब ऑफर करेंगी। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फॉर कैंडिडेट देखें, यूथ एज्ड बिटवीन 21 एंड 24, तो 21 से 24 वर्ष तक के कैंडिडेट ही जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन में इन्होंने ये भी लिख दिया है कि आपके पास ये क्वालिफिकेशन है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, अगर ये है ये नहीं है तो बिल्कुल आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे। जैसे कि पहले मैं आपको बता दूं कि जिन्होंने ग्रेजुएशन आईआईटी, आईआईएम, ये जो हायर क्वालिफिकेशन है, CA, CMA, CS, MBBS, BDS, MBA, ठीक है, हायर डिग्री है, ये बिल्कुल अप्लाई नहीं कर सकते। और कौन नहीं अप्लाई कर पाएंगे? जिनकी सालाना इनकम जो है पूरे फैमिली मेम्बर की 8 लाख है 2023-24 के तहत, तो भी अप्लाई नहीं कर सकते। अगर कोई family member permanent regular government employ है तो भी अप्लाई नहीं कर सकते। तो कौन अप्लाई कर पाएंगे? यहाँ पर लिख दिया है कि हाई स्कूल आपने पास किया है, अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। हायर सेकेंडरी स्कूल आपने पास किया है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, आईटीआई वाले अप्लाई कर सकते हैं, पॉलिटेक्निक इंस्टीट्यूट से डिप्लोमा किया है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, बीए किया है, BSc, BCom, BCA, MBA, B pharma वाले अप्लाई कर सकते हैं। हायर क्वालिफिकेशन वाले अप्लाई नहीं कर सकते हैं। और जिनके फैमिली मेम्बर में जो है सरकारी नौकरी है तो वो भी अप्लाई नहीं कर पाएंगे। अब जो है सैलरी इसमें क्या रहेगी, जब आपकी 12 महीने तक जो है इंटर्नशिप चलेगी और जॉब, अ, जो है आप लोगों को बाद में ऑफर होगा इनकी जो 500 कंपनीज़ हैं इनके द्वारा। सबसे पहले यहाँ पर आप लोग एक साथ दो इंटर्नशिप जो है कर सकते हैं।
मंथली जो है एक इंटर्नशिप में आपको फाइव थाउजेंड रुपीज़ मिलते हैं बारह महीने लगातार, ठीक है, हर महीने। दो करते हैं आपके जो है SALARY टेन थाउजेंड हो जाती है। साथ में आपको अब one time grant for incidentals, ये आपको छः हज़ार रुपये और भी एक्स्ट्रा मिलते हैं, यानी कि आप दो एक साथ करते हैं तो दस हज़ार रुपये और प्लस छः हज़ार रुपये, सोलह हज़ार रुपये ये हो गए। साथ में और क्या क्या है, तो गवर्नमेंट स्कीम है तो ट्रेनिंग कॉस्ट इनके द्वारा ही, एडमिनिस्ट्रेटिव कॉस्ट भी इनके द्वारा ही, इंश्योरेंस भी जो है इनके द्वारा ही, ठीक है, इंश्योरेंस की सुविधा भी जो है इसमें रहेगी। तो ये सुविधाएं हैं गवर्नमेंट स्कीम का। अगर आप जो है बेनिफिट लेना चाहते हैं तो registration application process for the candidate ये दिया हुआ है, आप लोगों को बता देती हूँ। यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे, PM internship scheme, ministry of corporate affair. तो इसमें जो है यहाँ पर जो है इन्होंने लिख दिया है twelve month real life experience in India top companies. जो भी पाँच सौ इंडिया की टॉप कंपनीज होंगी उनमें आपको जॉब करने का ऑफर बाद में मिलेगा, ठीक है। और जब आप इंटर्नशिप करेंगे तो आपको SALARY तो मिलेगी ही। यहाँ पर भी लिखा है जिनके family member, no member is earning more than eight lakh per annum, no member has a government job, ठीक है, तो ही आप कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे सबसे ऊपर राइट साइड में यूथ रजिस्ट्रेशन, बस इस पर क्लिक कर लेंगे आप। यहाँ पर जो है अपना मोबाइल नंबर डालना है और सबमिट कर देना है, ठीक है। इसके आगे जो है आप लोग यहाँ पूरी गाइडलाइन जो है जो भी दी हुई है इसको आप पढ़ लेंगे, कैसे कैसे जो है फिल करना है वो सारा प्रोसेस इसमें लिखा हुआ है। कल से ही जो है आवेदन स्टार्ट है। गवर्नमेंट स्कीम का जो है बिल्कुल आप लोगों को बेनिफिट लेना चाहिए, जिनको जॉब की जो है बिल्कुल ज़रूरत है, हायर क्वालिफिकेशन गेन करने के लिए भी जो है जिनके पास अमाउंट नहीं है, गवर्नमेंट स्कीम के तहत जो भी स्कीम निकलती है उनका जो है आप लोग फ़ायदा लें, ठीक है। बाकी जो इम्पोर्टेंट लाइन इसमें थी जो कि आपको जाननी ज़रूरी थी वो मैंने आपको बता दी है। तो भारत की टॉप 500 कंपनीज़ में जो है काम करने का मौका मिलेगा आपको। चलिए, ऐसी ही वैकेंसी और भी जो है आप लोगों के लिए इस channel पर प्रोवाइड होगी। शिक्षक भर्ती के विज्ञापन तो आप लोगों को बताए ही जाते हैं, किसी भी राज्य की वैकेंसी हो सूचना समय पर आपको दी जाएगी। इसमें आप आवेदन करिएगा। Government of India, ministry of corporate affair की तरफ से ये वैकेंसी है पायलट प्रोजेक्ट के तहत। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.